उत्तर प्रदेश में अ, ऐसा लागू भी कर दिया गया था, कहा जा रहा था कि जल्दी लागू किया जाएगा कि अगर बच्चे गाड़ियां लेकर निकल जाते हैं तो accident हो जाता है या कुछ भी उससे क्राइम हो जाता है तो उसका हर्जाना भरना पड़ेगा माँ बाप को या जो ऑनर होगा गाड़ी का।
<laughs> ये देखो, अब यहाँ पर दो हमारे लीगल प्रोविज़न आ जाते हैं। एक minor है और minor कोई भी व्हीकल लेता है, लेट से फोर व्हीलर लेता है और वो सड़क पे निकल जाता है और लेट्स एज्यूम इट कि वो accident कर देता है रास्ते में जा कर के।
हम्म। हम्म।
अब अगर वो accident करेगा तो वहाँ पर जो कानून जो बोलता है वो उस व्हीकल के ऑनर को भी पार्टी बनाया जाएगा। वहाँ पर दो कानून इंप्लीमेंट होंगे, एक मोटर व्हीकल एक्ट लगेगा उसके अंदर, जहाँ पर जिस पर्सन को जो चोट लगी है जो उसको उसका हर्जाना देना होगा।
हम्म।
अब अगर वो व्हीकल इंश्योर्ड है तो इंश्योरेंस कंपनी उसका हर्जाना देगी, लेकिन क्योंकि वो व्हीकल चला minor रहा था तो इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उस व्हीकल के ऑनर की आ जाती है। तो जो भी उसको चोट लगी है, जो भी उसका हर्जाना है, वो व्हीकल के ऑनर को देना पड़ेगा। ये तो हो गया आपका एक सिविल राइट जो मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर है। दूसरा आता है क्रिमिनल ऑफेंस, क्योंकि एक minor व्हीकल चला रहा है और वो उसकी गलती के कारण accident होता है, तो वहाँ पर उस व्हीकल के ऑनर को और उस minor को पार्टी बनाया जाएगा।
हम्म।
Minor के अगेंस्ट तो कोई ऑफेंस है नहीं, वो तो जे जे बोर्ड में जाएगा, लेकिन उस मालिक को, उस व्हीकल के मालिक को कोर्ट में बुलाया जाएगा, उसके अगेंस्ट केस चलेगा, नेग्लिजेंस का केस चलेगा और ये डिसाइड होगा उसको कितनी चोट लगी है, उसके हिसाब से सज़ा डिसाइड होगी।
हम्म।
इस केस में अगर वो जो इसको चोट लगी है वो मर जाता है तो वहाँ पर सेक्शन 106 अट्रैक्ट होता है और 106 के हिसाब से नए कानून के हिसाब से पाँच साल की सज़ा है, जो पहले दो साल की होती थी सेक्शन 304 ए के अंदर।
हम्म। ऐसे ही तमाम धाराओं की बात हो रही है जो कि अब लगातार लोग जानना भी चाहते हैं कि अगर अ, इसमें मैंने ये खेल कर दिया या हमने लड़ाई कर ली सड़क पर तो उस पे क्या चार्जेस बनते हैं। जैसे मान लीजिए अभी सड़क पर लड़ाई हो गई, अक्सर होता है कि गाड़ी टक्कर हो गया, उतर कर फिर मारपीट हो गई, उसमें किस तरीके से केसेस को हैंडल किया जाता है, कौन कौन सी धाराएं लग सकती हैं?
ये तो पूरा डिपेंड करेगा वहाँ पर जो इंसिडेंट हुआ है उसमें कितनी चोटें लगी हैं। ये सड़क पर झगड़े होने बड़े आम है आज की डेट में, क्योंकि लोगों के अंदर पेशेंस नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
गाड़ी टकरा गई, गाड़ी में थोड़ा सा भी आपका डैमेज हुआ है, लोग आपस में झगड़ पड़ते हैं। अब वहाँ पर कितनी चोट लगी है, जिस पर्सन को चोट लगी है और जिस पर्सन ने मारा है, उस पर जिसने भी मारा उसके अगेंस्ट वो धाराएं अट्रैक्ट होंगी। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि चोट लगी है उसके अगेंस्ट कोई केस नहीं रजिस्टर्ड हो सकता, उसके अगेंस्ट भी केस रजिस्टर्ड हो सकता है, डिपेंड करता है कि कंप्लेंट दी क्या गई है।
हम्म।
तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, अब वो उलझ जाती हैं, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि जानबूझ के ऐसे केसेस के अंदर महिलाओं के सेक्शन भी डाल दिए जाते हैं कि भाई मेरी गाड़ी में महिला बैठी थी, दूसरे वाले ने उसको छेड़ दिया।
हम्म।
अब ऐसे मामले फिर बाद में जा कर के सेटल होते हैं।
हम्म।
तो ये सारा डिपेंड करता है क्या आपने कंप्लेंट लिख करके दी है और उसमें क्या सेक्शन भारतीय न्याय संहिता के अट्रैक्ट होंगे।
हम्म।
तो मेरी तो यही दरख्वास्त है इस चैनल के ज़रिए कि अगर आपका कोई ऐसा accident होता है तो उसको accident तक ही रहने दीजिए, झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि झगड़ा होगा, इन झगड़ों के अंदर मर्डर केस तक भी रजिस्टर्ड हो जाते हैं।
हाँ। हम्म। बिल्कुल अ, तमाम ऐसे केसेस आते हैं। अच्छा, उसी accident में ये भी होता है जैसे गाड़ियों पे लग गया तो कहते हैं कि भाई पैसा दे दो, इतने का सामान था, मामला सेट हो गया।
ये ये राइट है, ये सिविल राइट है।
हाँ, ये राइट है।
अगर आपकी गाड़ी के अंदर कोई डैमेज हुआ है और किसी की गलती के कारण हुआ है, आप उससे डैमेज मांग सकते हैं, लेकिन उसमें झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप अगर आपकी गाड़ी पे कोई आकर के गलत तरीके से डैमेज करके चला जाता है तो आप पुलिस कॉल कीजिए, बुलाइए। वहाँ पर एक छोटा सा सेक्शन होता है कि प्रॉपर्टी को आपके नुकसान पहुँचाया है, वो लगेगा, वो बेलेबल ऑफेंस है, उसमें अरेस्टिंग नहीं होगी, उसके अंदर जा सकते हैं।
हम्म।
इसके अलावा आप सिविल कोर्ट में जा कर के अपने डैमेजेस मांग सकते हैं उसके अंदर।
हम्म।